दोस्तों क्या आप भी अपने फोराम को मजबूत करना चाते है उनको चौडा और कटिंगदार बनाना चाते है तो हर रूज अपनी वर्काउट के बाद वर्काउट के लास्ट में चार एकसरसाइज जरूर करें exercise number one forearm wrist curl दोस्तों इस exercise को कुछ इस तरह से perform करना होता है इसको आप हाथ में eat या कोई भी बज़नदार चीज लेकर अपने घर पर भी perform कर सकते हैं exercise number two reverse wrist curl दोस्तों इस exercise को भी आपको पहली exercise की तरह ही perform करना होता है बस फर्क इतना है कि इसमें आपको अपने हाथों को उल्टा रखना है और फिर इसको कुछ इस तरह से perform करना होता है exercise number three wrist roller दोस्तों wrist roller काफी उम्दा exercise अप four arms को चोड़ा और cutting दार बनाने के लिए और इसको कुछ इस तरह से perform करना होता है exercise number four four arms dead hang दोस्तों इस exercise में आपको करना क्या होता है आपको कुछ इस तरह से लटकना होता है अब आप इस position को जितनी देर hold कर सकते हैं उतनी देर hold करें इससे आपके four arms काफी तेजी से grow होते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और interesting workout और information के साथ